नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आप सारे लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, कल एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर माननीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा पारित किया गया। आज हम उसी ऑर्डर के बारे में बातचीत करेंगे और इसे लॉजिकली, लीगली समझने का प्रयास करेंगे कि क्या था पूरा मामला और किस तरीके से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही क्लियरली ये निर्देश दिया UP Govt को कि जो भी उन्होंने CAA Protest में जो लोग शामिल थे या नहीं थे, उनकी जो प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया, गलत तरीके से नोटिसेस इशू किए गए और जो पैसे उनसे लिए गए उनको वापस कर दिया जाए। हम इस मुद्दे पे बात करेंगे। केस का नाम आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, Parvez Arif versus the state of Uttar Pradesh. क्या-क्या आर्गुमेंट्स हुए उसको भी हम यहाँ पे लीगली समझने का प्रयास करेंगे। क्या था मामला? 2019 में CAA के अगेंस्ट प्रोटेस्ट हुआ था, हम जानते हैं। तो यूपी में जो प्रोटेस्ट हुआ था, जहां जहां भी हुआ, जो यूपी के जुरिस्डिक्शन के अंदर था, तो UP Govt ने यह सोचा कि प्रोटेस्ट को दबाने का एक तरीका है कि हम वैसे लोग जो प्रोटेस्ट में हिस्सा ले रहे हैं उनको डराएँ, धमकाएँ, ताकि वो पीछे हट जाएँ। आपको पता है कि प्रोटेस्ट करना हमारा एक फंडामेंटल राइट, आर्टिकल 19 के अंदर वो निहित है। खैर, आगे बात करते हैं। तो जब ये प्रोटेस्ट हुई तो कुछ ऐसे एलिमेंट भी हर प्रोटेस्ट में जुड़ जाते हैं जो तोड़-फोड़ का काम करते हैं, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुँचाने का प्रयास करते हैं या फिर प्राइवेट संपत्ति को भी नुकसान पहुँचाने का प्रयास करते हैं। तो UP Govt का ऐसा कहना था कि इस प्रोटेस्ट के दौरान बहुत सारे सरकारी संपत्ति का नुकसान हुआ, प्राइवेट संपत्ति का नुकसान हुआ, और इसीलिए जो व्यक्ति ऐसा किया है उसको मुआवजा देना पड़ेगा, उनको पैसा देना पड़ेगा, स्टेट उससे पैसा रिकवर करेगी। ये चीज किया गया। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए 274 recovery of money from people participating in the protest ये किया गया। 274 रिकवरी किए गए, जिसका अमाउंट लगभग करोड़ में था। पूछा गया जज जज साहब के सामने, जज साहब ने पूछा advocate जो स्टेट को रिप्रेजेंट करने वाले थे कि भाई कितना पैसा रिकवर हुआ है, तो कहा कि करोड़ में है, कई करोड़ है। अब हम इसको देखने का यहाँ पे प्रयास करते हैं, लेकिन इससे पहले ये जानकारी भी आपको मैं देता चलूं कि ये जो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि 274 लोगों से जो है नोटिस भेजे गए, रिकवरी किए गए एक्चुअली। और इसमें कई सारे मीडिया में जब ये किया जा रहा था तो ऐसे न्यूज आए जिसमें अनाप शनाप लोगों को भी भेज दिया गया नोटिस, बहुत ही मैकेनिकल वे में, without using the mind notices को किसी को भी भेजना शुरू कर दी। ऐसे कुछ न्यूज आए थे जिसमें यह कहा गया था कि एक व्यक्ति जो यूएस में रह रहा है, ऑस्ट्रेलिया में रह रहा है, जो कभी आया ही नहीं पूरे साल यूपी में, उनके घर भी नोटिस चला गया कि आपने सरकारी संपत्ति का नुकसान किया है। बड़ा स्ट्रेंज है। और ये भेजने वाले कौन थे? एडीएम। एडीएम या डीएम के ऑफिस में थे। डीएम के ऑफिस से ये जो है सारा चीज संचालित हो रहा था। तो खैर वहां पे बहुत सारा मीडिया किरकिरी हुआ कि भाई ऐसे नोटिस आपने मैकेनिकल वे में कैसे भेज दिया, जिसको मर्जी आया उसको भेज दिया, आपने अपना माइंड यूज नहीं करा। तो खैर ये सारी समस्याएं आई और उसके बाद लोग कोर्ट अप्रोच करना शुरू कर दिए कि आपने जो नोटिस मुझे भेजा है वो सही नहीं है, मैं तो यहाँ तो था ही नहीं, तो मैं कैसे संपत्ति का नुकसान पहुंचा सकता हूँ। मतलब ये हुआ कि सरकारी दबाव होगा और सरकार ने जिसको जिसको पकड़ा, जिसको जिसको चाहा, सबको नोटिस भेज दिया। चलिए देखते हैं आगे क्या मामला है। लिखा है कि issued notice to persons participating in the protest through DM ADM, Uttar Pradesh recovery of damage to public and private property act बना दिया 2020 में, और इस एक्ट के तहत डीएम साहब ने सबको नोटिस भेजना शुरू कर दिया। अब बात आगे बढ़ी, इस नोटिस को चैलेंज किया गया कि ये नोटिस गलत है, लॉ के इन अकॉर्डेंस में नहीं है। After they approach the court in the grave violation of principle of natural justice, finally the state has withdrawn the notices and consequent proceedings. जब ये नोटिसेस चैलेंज होना शुरू हो गए कि भाई इस नोटिस को कौन भेज रहा है, स्टेट भेज रहा है, डीएम भेज रहा है, एडीएम भेज रहा है, और प्रोसीडिंग कौन कर रहा है, वो भी स्टेट कर रहा है, डीएम एसडीएम कर रहा है, निर्णय कौन दे रहा है, वो भी डीएम एसडीएम कर रहा है। मतलब ये हुआ कि खुद ही आप लॉ बना रहे हो, खुद ही एग्जीक्यूट कर रहे हो, खुद ही एडजुडिकेट कर रहे हो, खुद ही पनिश कर रहे हो, मतलब आप सर्वे सर्वा हो, बाकी सब तो बेवकूफ है। अपने मर्जी से सारे लोग डीएम और एसडीएम करना शुरू कर दिए, तो बाकी अदालतें किस लिए बनी है? तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये था, और इसीलिए पाया गया this is violation of principle of natural justice. नैसर्गिक सिद्धांत का ये वायलेशन है। क्यों? क्योंकि नैसर्गिक सिद्धांत जो है, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस जो है, वो ये कहता है कि no one should be जज इन his own cause. अपने ही काम में कोई अपने ही जज बन जाए, ये चीज ठीक नहीं। यहाँ तो भाई डीएम साहब बन गए, जज भी बन गए, लॉ बनाने वाले भी बन गए, नोटिस इशू करने वाले भी बन गए, पनिशमेंट करने वाले बन, बन गए। क्या चल रहा है? तो कोर्ट ने माना कि भाई this is nothing but a grave violation of principle of natural justice and therefore court ने डायरेक्ट किया कि ऐसे तमाम नोटिस को विड्रॉ किया जाए। जब सरकार को लगा कि हमने तो कोई गलती कर दी, दिक्कत एग्जीक्यूटिव के पास यही है, उनको लीगल कंपिटेंट नहीं होता, वो गलती कर देते हैं, उसके बाद जब कोर्ट का डंडा लगता है ना तब पता लगता है उनको कि गलती हो गया। तब जाकर के इन्होंने सारे नोटिस को विड्रॉ करने का ऐलान कर दिया, कहा कि हमसे गलती हो गई, हमने इतने सारे जो नोटिस इशू किए थे, इतने करोड़ों करोड़ प्रॉपर्टी को हमने जब्त कर लिया, कई करोड़ रुपीस तो हमने मुआवजे में ले लिए, ये गलत है। क्यों? क्योंकि नोटिस हमने गलत किया, कोर्ट ने पाया, तो सारे नोटिस को इन्होंने विड्रॉ कर दिया। क्यों विड्रॉ किया जी? उसका रीजन मैंने आपको बता दिया कि प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का वायलेशन था। आपने नोटिस इशू किया, आपने पनिश कर दिया, प्रोसीडिंग चला दिए, सारे के ऑफिसर कर रहे हैं, स्टेट के ऑफिसर, इसीलिए यहाँ पे किया गया। अब बात करते हैं कि जब मामला कोर्ट में गया तो फिर यहाँ पे क्वेश्चन आया कि भाई क्या गाइडलाइन है, क्या कोई गाइडलाइन है, क्या किसी सरकारी संपत्ति का यदि आप उसको डिस्ट्रॉय करते हैं तो क्या आपको आपसे पैसा वसूल किया जा सकता है? आंसर इज यस, किया जा सकता है, but only with the procedure established by the law, only with the guidelines. और यदि हम इसको देखें तो माननीय सुप्रीम कोर्ट के दो गाइडलाइंस, दो केसेस यहाँ पे लिखे गए हैं, एक तो ये है और दूसरा ये वाला है। दोनों में गाइडलाइन की बात की गई है और इसमें यह कहा गया है कि आप चाहें तो यहाँ पे यदि डिस्ट्रक्शन, मास डिस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी हुआ है ड्यू टू एजिटेशन, तो उस सिचुएशन में आप कर तो सकते हैं, लेकिन आप करेंगे in accordance with the law. और इसीलिए क्लेम ट्रिब्यूनल्स बनाए गए थे कि जो भी इस तरीके का मामला था उसको क्लेम ट्रिब्यूनल सुने, जहां पे इंडिपेंडेंट जो है यहाँ पे जज हों वो सुने, ना कि डीएम और एडीएम सारा चीज कर दें, नोटिस भी करें, पनिश भी करें, सब कुछ यही करें, ये नहीं था। तो क्लेम ट्रिब्यूनल को ऐसा करना चाहिए था, लेकिन नहीं किया, डीएम साहब भी सब कुछ कर दिए। कोर्ट ने पाया कि ये गलत है और इसीलिए बाद में इसको लिया गया। अब जो मेन इशू आया कि जब नोटिस वापस ले लिया गया क्योंकि वो गलत तरीके से दे दिया गया था, तो भाई क्वेश्चन ये है कि अब जो पैसे आपने जो वसूले थे लोगों से नोटिस भेज करके, डरा करके, कई सारे ऐसे मामला थे गरीब लोगों का उससे पैसा वसूला किया अपना रिक्शा बेच करके, जो ठेला चलाता था वो अपना ठेला बेच करके, रिक्शा बेच करके सरकार को पैसा दिया। वो पार्टिसिपेट किया या नहीं किया इस पे डाउट है, वो प्रोटेस्ट में डिस्ट्रक्शन किया या नहीं किया उस पे डाउट है, लेकिन सरकार है, मजबूत है।
बलशाली है, बलवान है, तो पैसा उनको रिक्शा बेचने पे मजबूर कर दिया और पैसा ले लिया। अब यहाँ पे बात आई, सरकार को जब लगा कि ये नोटिस हमने गलत है, गलत दिया है, तब बात आया कि भैया जब नोटिस अपने वापस ले लिया तो पैसा भी वापस कर दो। तो रिफंड का इशू आया। कोर्ट ने कहा कि इसे रिफंड करो, पैसा जो लिया है वो वापस करो। क्यों? टेक्निकली स्पीकिंग जब नोटिस ही गलत है तो उस गलत नोटिस के बेसिस पे तुम पैसा कैसे ले सकते? नहीं ले सकते। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा गवर्नमेंट को, यूपी गवर्नमेंट को कि पैसा वापस करो। तब स्टेट जो यूपी गवर्नमेंट है वो कहा कि नहीं जी, पैसा वापस नहीं करेंगे, ठीक है नोटिस हमने वापस कर दिया, सारे मैटर्स को हम क्लेम ट्रिब्यूनल में भेज देंगे, लेकिन पैसा हम रखेंगे, जो प्रॉपर्टी कन्फिस्केट किया है वो हम ही रखेंगे। कोर्ट ने कहा ऐसे नहीं चलेगा, जिस नोटिस के बेसिस पे आपने ये प्रॉपर्टी कन्फिस्केट किया है, ये पैसा वसूला है, जब वो नोटिस ही गलत है, नोटिस ही लॉ के नजर में गलत है, तो पैसा आप नहीं रख सकते, उसे वापस करो, रिफंड करो। बहुत आर्गुमेंट किए लेकिन कोर्ट नहीं माने। एक आर्गुमेंट इसमें भी था कि योर लॉर्डशिप अभी इलेक्शन चल रहा है यूपी में, तो MCC model code of conduct लगा हुआ है, तो उस सिचुएशन में रिफंड करना तो बड़ा मुश्किल बात है। कहा गया मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जब की बात आई तो जज ने कहा कि कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए क्या लिखा है, कहता है model code of conduct being in force in the state, the refund as well as the release of attachment would pose difficulties. बोला बहुत दिक्कत होगा, तो दिक्कत हो, कोर्ट ने कहा दिक्कत हो, गलत आपने किया है तो आप, आप इसको दो वापस। फिर जस्टिस चंद्रचूड़ यहाँ पे कहते हैं when you are enforcing the judgment of this court, how does the MCC come in. Argument किया जा रहा था कोर्ट के पास कि भाई एमसीसी है, इलेक्शन हो रहे हैं, दिक्कत होगा, तो भाई लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में किस बात की दिक्कत। ये सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है कि when you are enforcing the judgment of this court, how does the MCC come in? The MCC cannot come in the way of law, and this is law not policy. बोला ये कोई गवर्नमेंट का डिसीजन नहीं है कि एमसीसी से रुक जाए, ये कोर्ट का ऑर्डर है, ये लॉ है, आप इसको कैसे रोक लोगे। कितना भी बोला गया, फिर प्रयास किया गया यूपी गवर्नमेंट के द्वारा your lordship may please direct status quo, जैसे है उसको वैसे ही छोड़ दो, be maintained, we assure you that everything will be maintained and the order for refund will be come in the way, please let both parties go to the tribunals, prayed the state. State गुजारिश कर रहा है कि ट्रिब्यूनल में जाने दो ना, वहां पे जैसे डिसीजन होगा उसमें कर देंगे, लेकिन कोर्ट नहीं माना। देखिए कोर्ट क्या कह रहा है, आपके और सरकार के बीच में हमेशा खड़ा रहता है, आपको जस्टिस दिलाने के लिए आपको पता भी नहीं चलता कितना मेहनत किया जाता है। माननीय जस्टिस चंद्रचूड़ यहाँ पे कह रहे हैं कि imagine the property has been attached, the order pursuant to which that was done has been withdrawn, can we say that the attachment would still continue?
Is there a provision in the act for attachment before judgment? भाई बिना जजमेंट का आपने प्रॉपर्टी ले लिया, ये क्या तरीका हुआ? I doubt there is. Once the order has been withdrawn, we cannot say that attachment will continue. Move to the tribunal for such relief. और जो भी रिलीफ आपको चाहिए ट्रिब्यूनल जाइए और वहां से कीजिए, लेकिन अभी के लिए आप पैसे को वापस कीजिए, प्रॉपर्टी जो अटैच किया है उसको रिलीज कीजिए, दोबारा नोटिफिकेशन भेजिए, और इस बार जो अधिकारी होगा भेजने वाला वो डीएम नहीं होगा, एडीएम नहीं होगा, आपके ऑफिसर नहीं होंगे, जो आपके इशारे पे नाचते हैं वो ऑफिसर नहीं होंगे, वो इंडिपेंडेंट व्यक्ति होगा। ट्रिब्यूनल के पास जाइए और इसका निर्णय कौन सही है कौन गलत है जज करेगा, ना कि आपका डीएम और एडीएम करेगा। और इसीलिए ये सारा नोटिस बेकार है, लॉ के नजर में फ्रिवलस है और इसे वापस लिया जाए। वापस ले लिया गया और दोबारा ट्रिब्यूनल में सारे मैटर्स को भेजे जाएंगे और वहां पे जिनको नोटिस जाया जा, जाएगा वो आप वहां पे ट्रायल में डिसाइड करेंगे, आप वहां पे प्रेजेंट करेंगे और उसके बाद जो गलत किया है, जो प्रॉपर्टी का नुकसान किया है, उसको पनिशमेंट भी दिया जाएगा, उसका प्रॉपर्टी भी लिया जाएगा, उसके प्रॉपर्टी अटैच किए जाएंगे, मुआवजा भी लिया जाएगा, लेकिन उसका निर्णय एक डीएम और एडीएम नहीं कर सकता। आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा। यदि ऐसा है तो हमेशा की तरह इस वीडियो को लाइक करें, इसे वाइडली शेयर करें और इसी तरीके का ऑथेंटिक जानकारी आपके डोरस्टेप तक मिलता रहे, इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी हिट कर दें। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।